हेलो फ्रेंड्स, अगर आप इन तीनों में से कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए है। प्रॉब्लम नंबर वन, अगर आपका लॉ ऑफ अट्रैक्शन वर्क नहीं कर रहा है, अगर आप अफर्मेशन को प्रैक्टिस करके अपनी डीपेस्ट डिज़ायर को पूरी नहीं कर पा रहे हैं, मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप विजुअलाइजेशन या तो प्रैक्टिस ही नहीं कर पा रहे हैं या तो प्रैक्टिस भी कर रहे हैं तो जिस होप, जिस उम्मीद के साथ आप उसे प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप उस उम्मीद को, उस विश को, उस ड्रीम को मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो आप अगर किसी भी तरह की चैलेंज फेस कर रहे हैं मैनिफेस्टेशन को लेके या लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लेके, तो ये सेशन आपके लिए है। क्योंकि हम लोग कोई एक ऐसी गलती करते हैं जिस गलती करने की वजह से आपका जितना भी एफर्ट्स कर रहे हैं वो 90% ऑफ टाइम वो वेस्ट हो जाता है। सो वो वो कौन सी एक गलती है वो शेयर करने से पहले मैं आपको एक स्टोरी शेयर करना चाहूँगा। और ये स्टोरी नहीं, ये एक रियल इंसिडेंट है जो कि एक पर्सन हुआ करते थे जिनका नाम था वोल्फ मेसिंग। अगर अभी तक हम लोग हिस्ट्री में किसी एक ऐसे पर्सन की जिक्र करना चाहें जो जिसका जो मैनिफेस्टेशन है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल रहा है, सबसे ज़्यादा अनबिलीवेबल रहा है, तो वो पर्सन है वोल्फ मेसिंग। उनकी लाइफ का एक इंसिडेंट शेयर करता हूँ। जब वो 15 इयर्स के थे, 15 इयर्स के थे, घर में कुछ उनके कुछ टेंशन हुआ तो नाराज़ होके घर से वो कहीं चले गए, स्टेशन पहुंच गए, वहाँ जो भी ट्रेन जा रही थी उसमें बैठ गए, वो सीट के नीचे छुप गए। टिकट चेकर आया तो सीट के नीचे छुप गए, फिर भी टिकट चेकर ने उनको देख लिया और बोला कि where is your ticket gentleman. तो छोटे से बच्चे थे 15 साल के, उनको एक पेपर का टुकड़ा दिखा वहीं पे, वो पेपर का टुकड़ा उन्होंने लिया, मन में कुछ सोचा और फिर वो पेपर का टुकड़ा टिकट चेकर को पकड़ा दिया। टिकट चेकर ने उसको देखा, स्टेपल किया और बोला कि जब तुम्हारे पास टिकट है तो तुम सीट के नीचे क्यों छुपे हुए हो। जब जब वोल्फ मेसिंग बड़े हुए, फेमस हुए, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में ये मेंशन किया इस इंसिडेंट को और उन्होंने बोला कि उस दिन उनकी लाइफ बदल गई। सो ये जो इंसिडेंट था, उस इंसिडेंट में एक ऐसी चीज़ थी जो उन्होंने किया था जो हमारे मैनिफेस्टेशन में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। And that one thing is power of intent, power of intention. तो कभी भी आप अगर अपने किसी विश को पूरी करना चाहते हैं, कभी भी आप अगर अपने आ, कभी भी आप अगर विजुअलाइजेशन की प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं या अफर्मेशन की प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आप इन दो टूल के थ्रू अपने विश को पूरे करने की कोशिश कर रहे हैं या और भी बहुत से टूल्स हैं, कोई भी टेक्निक अगर आप यूज़ कर रहे हैं, तो कोई भी टेक्निक यूज़ करने से पहले आपको क्या करना है, पावर ऑफ इंटेंशन को आपको यूज़ करना है। पावर ऑफ इंटेंशन को यूज़ कैसे करें? सबसे पहले जो भी आपकी जो विश है जिसको आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आप उसको लिखिए और थोड़ा सा टाइम स्पेंड कीजिए, थोड़ा मेडिटेट कीजिए। सो द सॉल्यूशन is, आपको किसी भी विश को मैनिफेस्ट करने की शुरुआत करने से पहले, किसी भी टेक्निक को प्रैक्टिस करने से पहले आपको पावर ऑफ इंटेंशन यूज़ करना है। पावर ऑफ इंटेंशन का मतलब अपने शरीर को, अपने ब्रेन को अपने ऑरा को रेडी करना है। जो भी आप जो भी आप विश कर रहे हैं, जो भी आप अट्रैक्ट करना चाहते हैं, उसके लिए आप अपने बॉडी को, अपने माइंड को प्रिपेयर कर रहे हैं। पावर ऑफ इंटेंशन का मतलब कोई भी टेक्निक प्रैक्टिस करने से पहले आपको थोड़ा टाइम स्पेंड करना है, आपको अपने आप को फिजिकली, मेंटली प्रिपेयर करना है। क्योंकि देखिए, जो भी हम लोग अपनी विश को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप उसे एक्चुअली मैनिफेस्ट कर पाओगे तो उसके बाद की आपकी जो सिचुएशन होती है, आपकी जो बॉडी की जो कंडीशन होती है, आपकी जो ब्रेन की कंडीशन होती है, आपकी जो फिजियोलॉजी होती है, आपका जो कॉन्फिडेंस होता है, आपकी जो फ्रिक्वेंसी होती है, आपका जो वाइब्रेशन होता है, वो एक अलग होता है। तो हम में से कई बार हम लोग जो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो दूसरे फ्रिक्वेंसी का होता है और हम लोग एक दूसरे फ्रिक्वेंसी पर रेजोनेट कर रहे होते हैं। तो पावर ऑफ इंटेंशन आपको हेल्प करेगा आपकी एनर्जी को चेंज करने में, आपकी फ्रिक्वेंसी को शिफ्ट करने में। So this is the answer. कोई भी विश स्टार्ट करने से पहले, कोई भी मैनिफेस्टेशन को स्टार्ट करने से पहले, किसी भी टूल या टेक्निक को प्रैक्टिस करने से पहले पावर ऑफ इंटेंशन को यूज़ कीजिए, इंटेंट क्रिएट कीजिए, अपने बॉडी को, अपने माइंड को, अपने फिजियोलॉजी को, अपने शरीर के हर सेल को रेडी कीजिए कि this is going to happen and I am ready for this. अगर आप एक इस छोटे से एलिमेंट को यूज़ करेंगे तो आपके मैनिफेस्टेशन की पॉसिबिलिटी बहुत बढ़ जाएगी। और एक और गलती जो हम लोग करते हैं, कई बार हम लोग को लगता है कि केवल अफर्मेशन और केवल विजुअलाइजेशन हम लोग अपनी किसी भी विश को पूरी कर सकते हैं। जो मैनिफेस्टेशन का जो साइंस है, जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, ये थोड़ी डीपर साइंस है, इसके कई एलिमेंट्स होते हैं। अगर आप इसके सारे एलिमेंट्स को प्रॉपर समझेंगे, प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे, तो आपके मैनिफेस्टेशन की पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट तक बढ़ जाएगी। वो सारे एलिमेंट्स मैं आपको धीरे धीरे कन्वे करता रहूँगा। सो सारे एलिमेंट्स को जानने के लिए हमारे सारे सेशन को आप अटेंड कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। सो होप आप इसको प्रैक्टिस करेंगे और जो भी रिजल्ट आए आप उसे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। So my name is Vivek Rathore, I am author of Making Life Meaningful, I am neuro psychology expert. अगर आपको हमारा कंटेंट, हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। सो बहुत बहुत थैंक यू.